जय श्री कृष्णा दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे ही होंगे। मैं मोनिका अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। तो मैं अपना सुबह का काम जो होता है झाड़ू पोछे वगैरह का, वो करने के बाद, अपना साफ़ सफाई का करने के बाद बच्चों का टिफ़िन और हस्बैंड का टिफ़िन बनाने के लिए आ गई हूँ। और एक मैं बहुत टेस्टी सी आपको रेसिपी बताने वाली हूँ, तो आप पूरा वीडियो देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो ये देखिए, ये ले लिया है मैंने आलू। आलू को मैंने पहले ही छील के रख दिया था पानी में डाल के, जिससे कि काम करने में आसानी हो। और जिस तरीके से मैं कट कर रही हूँ ना, आपको इसी तरीके से आलू कट करने हैं। लंबाई में ही कट करने हैं, ऐसे ट्रायंगल शेप में जो करते हैं वैसे नहीं करने हैं। कभी-कभी ना सब्जियाँ ऐसे चेंज करके बनाते हैं ना, मतलब काटने का तरीका भी अलग हो तो वो दिखने में भी सुंदर लगती है। अगर सब्जियों का सेम साइज़ ऐसा रहता है। अब हमने सब्जियाँ जैसे कि आलू किसी और तरीके से काटे हैं और कुछ और सब्जी जैसे कि कुछ भी इसमें मिक्स कर रहे हैं तो वो और तरीके से, तो वो दिखने में उतनी अच्छी नहीं लगती। लेकिन खाना अगर दिखने में अच्छा है ना, तो पहले बंदा आंखों से ही चखता है। तो देखिए आलू मैंने कट करके रख लिए हैं और ये ढाई सौ ग्राम मैंने ले लिए हैं इसमें कुंदरू। आप हाफ के जी भी ले सकते हैं, ये हाफ के जी ही थे, लेकिन जब मैं इनको साफ़ करने लगी तो आधे तो इसमें ख़राब ही निकल गए, तो मुझे ये ढाई सौ ग्राम से ही काम चलाना पड़ेगा। तो ये देखिए मैं सारे ही कुंदरू ऐसे लंबाई में कट कर लूँगी। ये, ये मैं कई तरीके से बनाती हूँ और आने वाले टाइम में ना उसकी भी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन आप इस तरीके से सब्जी बनाएं टिफ़िन बॉक्स के लिए तो एकदम परफेक्ट है। बच्चों को भी पसंद आती है और बड़ों को भी बहुत पसंद आती है। और एकदम सिंपल, बिना लहसुन प्याज के बनने वाली सब्जी है और टिफ़िन बॉक्स के लिए एकदम परफेक्ट। ना इसमें लहसुन जाएगा ना प्याज जाएगा, क्योंकि आज है शुक्रवार, मतलब कल शुक्रवार था, वीडियो जाएगी सैटरडे को, तो इसीलिए। तो ये देखिए मैंने कढ़ाई गरम कर ली थी और कढ़ाई में तेल डाल दिया सरसों का, उसमें डाल दिया मैंने जीरा। सिंपल जीरा डालेंगे, अभी हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे। और जो हमने सब्जियां कट करके रखी थी उसके बाद हम इसको ऐड कर देंगे सब्जी को। देखिए मैंने लंबाई में काटा था ना, तो दिखने में भी बहुत सुंदर सी लगेगी बनने के बाद। कौन कौन ऐसा मानता है मेरी तरह कि खाना अगर दिखने में अच्छा तो डेफिनेटली वो खाने में भी अच्छा होगा, क्योंकि बंदा कोई भी है वो देख कर ना आंखों से ही चखता है। आंखों से टेस्ट हो गया ना, उसको लगेगा कि हाँ कुछ तो बात है, तो तभी उसका मन करेगा उसको खाने का। तो देखिए कुछ देर हमने इसको फ्राई कर लिया है, इसमें ही उसको हाई फ्लेम पे फ्राई करना है। हाई फ्लेम पे फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अपना नमक। सिंपल इसमें नमक ऐड कर देंगे और नमक ऐड करने के बाद इसको छोड़ देंगे ढककर। नहीं, नमक ऐड करने के बाद हम इसमें ना हल्दी पाउडर डालेंगे। हल्दी पाउडर डाल देते हैं और इसको अभी मिक्स कर देते हैं। हल्दी और नमक ही इसमें डालेंगे और इसमें डालेंगे अभी हम हरी मिर्ची कट करके। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, बच्चे कम खाते तो कम डालिएगा, ज़्यादा अगर आप पसंद करते हैं तो तीखा इसमें कम या ज़्यादा, या फिर एक दो मसाला ज़्यादा भी कर सकते हैं। लेकिन आप सिंपल ही इस तरीके से बनाइएगा ना, तीन चार मसालों से सब्जी बनती है, बहुत टेस्टी लगती है गाइस। एक बार आप ट्राई करके देखिएगा। और जैसे कि मैंने बोला सुबह का टाइम है, टिफ़िन भी बनाना है, हस्बैंड का भी टिफ़िन बनाना है, बच्चों को भी देना है। बच्चे तो मेरे पहले चले जाते हैं, लेकिन हस्बैंड उनका टिफ़िन उनका बाद में दे के आते हैं, क्योंकि उनका जो स्कूल है ना और वो हस्बैंड के ऑफिस के रास्ते में ही पड़ता है, तो दे के चले जाते हैं, तो बच्चों को थोड़ा सा गर्म मिल जाता है। तो ये देखिए मैंने इसमें तीन से चार हरी मिर्ची भी कट करके रख दी, मैंने डायरेक्ट इसमें काट दिया। और इसको अभी हम एक बार और मिक्स करके इसको ढककर छोड़ देंगे। इसको ढक ढक कर हम पकाएंगे और पानी हम इसमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करेंगे, इसको हम सूखा ही पकाएंगे और बहुत टेस्टी सब्जी बनती है। आप एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। तो ये देखिए एक बार मैं और इसको चलाने लगी हूँ, मिक्स करने लगी हूँ, कुछ ये हो चुकी है हमारी सब्जी। तो इसको ऐसे ही अलटते पलटते हुए चला के इसको पका लेंगे। ये देखिए, और अभी इसको छोड़ देते हैं थोड़ी देर पकने के लिए ढककर, और हम एक मसाला तैयार करते हैं जो हम इसके ऊपर से डालेंगे। तो ये ले लिया मैंने थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च, आप अगर कलर चाहते हैं तो डालिएगा, नहीं तो आप इसको सिंपल हल्दी नमक मिर्ची से भी जैसे अभी बनी है ना उसी टाइप से बना के खा सकते हैं। लेकिन इस टाइप से बना के खाएंगे ना मसाला डाल के तो बहुत टेस्टी लगेगी, एकदम चटपटा सा फ्लेवर आएगा। थोड़ा सा डाला मैंने इसमें चाट मसाला, थोड़ा सा डालेंगे इसमें काला नमक। नमक आप हिसाब से ही डालें क्योंकि हमने नॉर्मल नमक भी इस सब्जी में यूज़ किया है। और उस, उसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग, हींग थोड़ा सा एक्स्ट्रा जाएगा तो आप हींग अपने अकॉर्डिंग कर लीजिएगा। इसमें इसी मसाले से सब्जी को बनाइएगा, आपकी सब्जी एकदम परफेक्ट बनकर रेडी होगी और बहुत टेस्टी ये सब्जी बनेगी। चलिए मसाला हमारा बन चुका है। इधर अपनी सब्जी चेक कर लेते हैं कि हमारी सब्जी बनी है कि नहीं बनी है। सब्जी जब हमारी एटी परसेंट तक पक जाए तभी हमें इस मसाले को उसमें ऐड करना है। तो ये देखिए इधर मैं सब्जी चेक कर रही हूँ कि हमारी एटी परसेंट तक सब्जी पकी है कि नहीं। सब्जी हमारी पक चुकी है, एटी परसेंट, ट्वेंटी परसेंट इसमें कमी है, वो भी अभी पक जाएगी। और ऐसे ढक ढक के पकाएंगे ना तो पानी की ज़रूरत नहीं होगी। और आलू जैसे मोटे मोटे काटे हैं ना, देखिए पूरा हमारे आलू एकदम अच्छे से पक जाएंगे, कोई ऐसा नहीं है कि इसमें आलू कच्चे रहेंगे। तो ये देखिए इसमें मैंने ये डाल दिया है। अभी हम इसमें मसाला ऐड कर देंगे अपना। ये जो मैंने मसाला बना के रखा था ना, चाट मसाला वगैरह डाल के, आपके पास चाट मसाला नहीं तो आप इसमें अमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए मसाला डालते सब्जी की रंगत आप देखिए कितनी दिखने में एकदम टेम्पटिंग सी लग रही है ना, खाने में भी गाइस बहुत टेस्टी थी। आप एक बार इस तरीके से बना के देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और ये देखिए मैं बोल रही थी ना कि आलू आलू पक ही चुके हैं, बस इस मसाले को डाल के इसे थोड़ी देर रख देते हैं, ज़्यादा इसको पकाना नहीं है। तो इधर मैंने अपनी ये सब्ज़ी पका ली थी और पकाने के बाद क्या किया, इसको ठंडा करने के लिए रख दूँगी और बाकी आगे की तैयारी कर लूँगी। और हाँ गाइज़, आपको मेरी रेसिपीज़ थोड़ी भी हेल्पफुल लगती है, थोड़ी भी अच्छी लगती है देखने के बाद, अगर देखने के बाद अच्छी लगती है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।
पेज पे देख रहे हैं तो फॉलो भी कीजिएगा, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो। तो मुझे सुबह का टाइम है, जैसे कि मैंने बताया, सुबह की जो लेडीज़ की जो भाग दौड़ होती है ना, वो एक लेडीज़ ही समझ सकती है। इधर बच्चों का टिफ़िन, इधर हस्बैंड का टिफ़िन, या फिर सुबह में तो बड़ी भागम भाग होती है। सुबह का टाइम तो ऐसे भागता है, फोर जी फाइव जी की स्पीड से भागता है, पता ही नहीं चलता कि काम कब हो रहा है और कब हम कैसे कर रहे हैं। मतलब क्या टाइम देखने का तो क्या, एक कप चाय तक पीने की फुर्सत नहीं मिलती है, हमेशा ऐसे ही होता है। और सुबह में जब बच्चों का स्कूल होता है तब संडे है, लेकिन संडे को भी बहुत काम होता है। मुझे तो लगता है कि संडे को ना नॉर्मल डेज से ज़्यादा मुझे संडे को काम होता है। वही बच्चों की यूनिफॉर्म धोनी है, थोड़ा और एक्स्ट्रा काम निकल आता है संडे को। चलो आज संडे है, एक थोड़ा सा मन में रहता है कि लेज़ी हो गए हैं कि संडे है तो चलो धीरे से मतलब आराम से उठेंगे, जगेंगे। थोड़ा लेट जगने से फिर जब हम लेट जगते हैं तो सारा ही काम हमारा लेट हो जाता है। कौन कौन मेरी बात से एग्री करता है मुझे कमेंट करके बताना कि संडे को एक्स्ट्रा डेज नॉर्मल डेज से ज़्यादा काम होता है कि नहीं होता है। चलिए बातों बातों में मैं क्या कर रही हूँ, बच्चों को बच्चों के टिफ़िन में दूंगी मैं पराठा, और बच्चे हस्बैंड को भी नाश्ते में पराठा दूंगी। और पहले मैं रोटियां सेक लेती हूँ, क्योंकि रोटियां पहले सेकने से क्या होगा कि वो जो तवा चिकना हो जाता है ना तया, तो वो फिर धुआं धुआं सा छोड़ने लगता है अगर रोटियां सेकते। तो मैं पहले हस्बैंड के टिफ़िन के लिए पहले रोटियां ही बना दूँगी, और टिफ़िन में रोटियाँ लेके जाएंगे और नाश्ते में वो पराठा खाएंगे। तो ये देखिए, और सब लोगों की तो छुट्टी हो भी जाती है, हम लोगों को तो संडे को भी छुट्टी नहीं मिलती है कि सबके लिए तो संडे होता है ना कि चलो संडे उनको छुट्टी मिल जाती, लेकिन हाउस वाइफ की कभी छुट्टी नहीं होता होती है। उनको तो साल के तीन सौ पैंसठ दिन काम करना ही होता है, तबीयत ख़राब हो कुछ भी हो करना ही करना है। आ, मन भी ना करे ना तो अपने बच्चों को देख के काम करना पड़ता है कि बच्चे भूखे हैं, क्या करेंगे, कैसे खाएंगे, कितनी भी तबीयत ख़राब हो, सभी लेडीज़ ऐसा करती हैं। मैं ही क्या, जितनी भी हाउस वाइफ है या फिर वर्किंग भी है, सब अपने काम को मैनेज करके चलती है। सबका काम सराहनीय है, किसी का काम छोटा बड़ा नहीं है। और मुझे तो बहुत गर्व है, मैं बहुत प्राउड से कह सकती हूँ, मुझे तो बहुत ही गर्व है कि मैं एक हाउस वाइफ हूँ। मैं गर्व के साथ ये बोल सकती हूँ, ऐसा बिल्कुल भी मन में नहीं है कि नहीं मैं जॉब नहीं करती हूँ, नहीं करती हूँ। ये जॉब मुझे लगती है कि सबसे ज़्यादा परफेक्ट है और जो कि कम से भी कम एटी परसेंट लेडीज़ करती हैं। तो ये देखिए मैंने हस्बैंड को पराठा दे दिया है, इसमें दे दिया दही, इसमें रखेंगे सब्जी और उनको मैं देकर आ जाऊंगी। तो ये देखिए मैं उनको देकर आ गई हूँ। आने के बाद क्या करेंगे, फिर वापस से अपना टिफ़िन रेडी करेंगे और मैं आपको टिफ़िन रेडी करके दिखाऊंगी। एक हेल्दी सा टिफ़िन मैं दूंगी। ज़्यादातर मैं ना अपने बच्चों को या फिर हस्बैंड को ऐसे ही टिफ़िन वगैरह देती हूँ कि थोड़ा सा हेल्दी हो, ज़्यादा कुछ ना हो उसमें ऐसा कि ऑयली वगैरह ज़्यादा हो या फिर फ्राइड चीज़ें ज़्यादा दे रही हूँ, नहीं। और मैगी पास्ता वगैरह जो भी होता है ना, ये सब अनहेल्दी होता है। कभी कभी बनाती हूँ जो गरम गरम बच्चे खा लें खा लें, वरना तो स्कूल में एक तो अलाउड ही नहीं है। और पहली बात मेरी बेटी को तो बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अगर ठंडा मैगी या पास्ता कुछ भी है ना, वो खा रही है ना प्लेट में, अगर जहाँ ठंडा हो गया वो वहीं पे छोड़ देती है, खाती ही नहीं है बिल्कुल भी।
उसको तो ना ज़्यादातर थोड़ा सा गर्म ही खाना अच्छा लगता है। तो देखिए मैंने बातों बातों में ना मेरे सारे पराठे वगैरह भी बनकर रेडी हो गए हैं। तो ये लगा लेती हूँ मैं बच्चों का टिफ़िन। बच्चों के टिफ़िन में रख दिए मैंने आलू। अब पता ही है कि भाई छोटे बच्चे हैं तो कुंदरू वगैरह तो कहाँ खाएंगे, लेकिन कुछ तो उसमें जाएगा ही अगर आलू के साथ मिक्स करके बनाएंगे। और हस्बैंड का टिफ़िन भी लगा लूँगी। तो ये देखिए उनके टिफ़िन में भी मैं सब्ज़ी रख दूँगी। ये सूखी सब्जी है टिफ़िन के लिए, एकदम परफेक्ट है, ना कोई लीक होने का चांस है कि गीली सब्जी है। और गीली सब्जी भी अगर लीक प्रूफ टिफ़िन है तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे चल जाता है। हाँ, लेकिन अगर सुबह के टाइम हम सूखी सब्जी खा रहे हैं तो मैं शाम को कोशिश करती हूँ कि शाम को लिक्विड वाली सब्जी बनाऊँ। ज़्यादातर मेरे घर में ऐसा ही बनता है, शाम को मैं लिक्विड वाली सब्जी बनाती हूँ, क्योंकि दोनों टाइम तो सूखी सब्जी हम नहीं खा सकते हैं। तो बेटे को बनाना पसंद नहीं है तो बेटे के टिफ़िन में रखे हैं मैंने एप्पल, और बेटी के टिफ़िन में रख दिया मैंने बनाना। और बनाने के ऊपर ना ये फॉइल पेपर ऐसे लगा दिया है जिससे कि ऊपर से ये चिपचिपा ना हो। और ये रख दिए इधर दही हस्बैंड के टिफ़िन में, दही भी रख देंगे और ऊपर से रख देंगे उनके लिए, मैं उनके टिफ़िन में जाएगा आज मस्क मेलन यानी कि खरबूजा। उनको खरबूजा खाना था तो उनके टिफ़िन में खरबूजा। तो आप देख सकते हैं कितने तरीका मतलब खाना एक लेडीज है ना सब मैनेज कर सके। अगर तबीयत ख़राब हो जाए तो जेंट्स उतना नहीं कर पाएंगे घर का काम खासकर, लेकिन सबका काम सराहनीय है। वो बारह घंटे की जब ड्यूटी करके आते हैं ना तो हम लोग तो फिर भी दस मिनट रेस्ट कर लेते हैं, लेकिन वो लोग तो रेस्ट भी नहीं कर पाते हैं। वो तो दिन भर काम ही करते रहते, रात को ही उनको आराम मिलता। तो जितना जेंट्स का काम इंपॉर्टेंट है उतना ही लेडीज़ का। तो दोनों हस्बैंड वाइफ मिलके चलते हैं, इसीलिए गाड़ी के दोनों पहिए ठीक है तो सब कुछ ठीक चलता है। तो ये देखिए मैं आपको दिखा रही थी ऊपर से कि बच्चों का मेरा टिफ़िन हो चुका है, तो बच्चों का टिफ़िन पैक करके मैं रख दूँगी। तो ये कैसा लगा मेरा ये कुकिंग व्लॉग या बिजी मॉर्निंग रूटीन वाला व्लॉग, आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो ये देखिए हस्बैंड के टिफ़िन में रखे हैं मैंने रोटियां, खरबूजा और ये दही सब्जी, बस आज उनके टिफ़िन में यही है, तो आज मैं यही दूंगी उनको। तो ये देखिए, और मैंने ना इसमें ये टूथपिक भी रख दी है जिससे कि उनको खाने में आसानी हो। तो चलिए मैं उनको टिफ़िन दे देती हूँ जल्दी जल्दी में। बड़ी हड़बड़ाहट थी आज, आज तो सुबह आज थोड़ा सा लेट भी हो गई थी, थोड़ा सा और एक्स्ट्रा काम था। एक्स्ट्रा काम क्या, मैं कपड़े धोने लगी तो थोड़ा सा फिर लेट हो ही गया। लेकिन मेरे हस्बैंड नौ बजे तक जाते हैं ना तो मैनेज हो जाता है। तो उनका टिफ़िन, उनका थैला रख दिया है ये, इसका क्या हो गया ना लंच बॉक्स का वो ना पता नहीं कैसे ख़राब हो गया उसका जो था, तो ये मैं बैग में रख दूँगी, बच्चों का भी ये थैले में रख दूँगी, ये दे के आ जाएंगे। तो चलिए फिर मैं मिलती हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए जय श्री कृष्णा दोस्तों, बाय बाय। फिर मिलती हूँ आपको। और इधर हस्बैंड को दे दिया है, हस्बैंड भी रेडी हो चुके हैं जाने के लिए। आज उनको यूनिफॉर्म पहनना है जाके, तो इसीलिए टी शर्ट पहन के जा रहे हैं। तो ये देखिए उनको मैं बैग पैक करके दे रही हूँ। तो कैसे लगा मेरे बिजी मॉर्निंग रूटीन आप कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। मुझे लगता है कि ना एट्टी परसेंट नाइन्टी परसेंट लेडीज़ का तो यही रहता है। हाँ, जिसके बच्चे छोटे हैं थोड़ा सा वो कर लेते हैं। चलिए बाय बाय दोस्तों, जय श्री कृष्णा। हस्बैंड को भी बाय बोल दिया। चलिए बाय बाय।